और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, सुपर ब्रेकिंग न्यूज इस वक्त की जान लीजिए आप।
फैसला लिया है बच्चों के हितों को देखते हुए।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज की इस बड़ी बुलेटिन में। आप सभी को बता दें, आज हाई लेवल मीटिंग में एमपी बोर्ड के रिजल्ट से जुड़े बहुत बड़े अपडेट साझा किए गए हैं, जिसे जानकर छात्र खुशी से लोटपोट हो जाएंगे। यदि आप भी इस बार एमपी बोर्ड के एग्जाम दिए हैं या दे रहे हैं तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आपने इस वीडियो को मिस कर दिया तो आपको पछताना भी पड़ सकता है। आप सभी को बता दें कि मध्य प्रदेश 10वीं और 12वीं का रिजल्ट 2024 जारी होने के इंतजार जल्द ही खत्म होने वाला है। एमपी बोर्ड ने पिछले सप्ताह 5वीं और 8वीं का रिजल्ट जारी किया था, जिसके बाद अब बोर्ड 10वीं और 12वीं का रिजल्ट जारी करने वाला है। रिजल्ट जारी होने के बाद छात्र एमपी बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट mpbsc.nic.in या mpresults.nic.in पर जाकर अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। रिजल्ट चेक करने के लिए छात्रों को अपना रोल नंबर और जन्मतिथि दर्ज करनी होगी। एमपी बोर्ड परीक्षा के खत्म होने से पहले मूल्यांकन प्रक्रिया शुरू होने के पीछे एक बड़ी वजह है। इस साल एमपी बोर्ड रिजल्ट जल्दी जारी करने की योजना में है। एमपी बोर्ड कक्षा 10वीं और 12वीं रिजल्ट 2024 को अप्रैल में ही जारी कर दिया जाएगा। एमपी बोर्ड परीक्षा 2024 में पास होने के लिए स्टूडेंट्स को हर विषय में 33% मार्क्स लाना अनिवार्य है। इसके कम अंक होने की स्थिति में स्टूडेंट्स को एमपी बोर्ड सप्लीमेंट्री परीक्षा पास करने का एक अवसर दिया जाएगा। एमपी बोर्ड कक्षा 10वीं की परीक्षा 5 फरवरी 2024 से और 12वीं की 6 फरवरी 2024 से शुरू हुई थी। मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल एमपी बोर्ड ने कक्षा 10वीं और 12वीं की परीक्षा खत्म होने से पहले आंसर कॉपियों की मूल्यांकन प्रक्रिया 22 फरवरी 2024 से शुरू कर दी है। इससे स्पष्ट होता है कि इस साल एमपी बोर्ड रिजल्ट जल्द ही जारी कर दिया जाएगा। एमपी बोर्ड एवैल्यूएशन प्रोसेस के लिए हजारों शिक्षकों की ड्यूटी लगाई गई है। हर साल की तरह इस साल भी एवैल्यूएशन करने के लिए शिक्षकों के लिए कुछ सख्त नियम बनाए गए हैं। मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा दी गई जानकारी के मुताबिक एमपी बोर्ड क्लास 10 और 12वीं की कॉपी चेकिंग ड्यूटी में लगाए गए शिक्षकों को प्रति कॉपी के हिसाब से रुपए दिए जाएंगे। जो शिक्षक एमपी बोर्ड 10वीं की कॉपियों का मूल्यांकन करेंगे उन्हें हर कॉपी के लिए 15 रुपए देने का निर्देश है और वहीं एमपी बोर्ड 12वीं की कॉपियों का मूल्यांकन करने वाले शिक्षकों के लिए हर आंसर शीट चेक करने के लिए 16 रुपए का भुगतान किया जाएगा। एमपी बोर्ड 10वीं और 12वीं मूल्यांकन प्रक्रिया को पारदर्शी रखने के लिए एमपीबीएससी ने शिक्षकों के लिए कुछ निर्देश जारी किए हैं। MP board answer sheet evaluation guideline के तहत कॉपी चेकिंग में कोई गलती होने पर शिक्षकों को सजा दी जाएगी। अगर उन्होंने मूल्यांकन में गलती की, नंबर कम या ज्यादा दिए तो उन पर जुर्माना लगाया जाएगा। जितने भी नंबर कम या ज्यादा होंगे उनके लिए हर एक नंबर मूल्यांकन फीस में से 100 रुपए काट लिए जाएंगे। अगर आप भी अपने बोर्ड से संबंधित सभी जानकारी सबसे पहले पाना चाहते हैं, वीडियो के कमेंट में अपने बोर्ड या राज्य का नाम जरूर लिखें। जाते जाते वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।